मुख्यमंत्रि अशुग घेलोत आश्री गंगानगर में कॉंग्रिस थ्याशी भरत्राम में घवाल के समर्थन में जनसभा को सम्बोदित करेंगे रामनीला मैदान में होने वाली इस जनसभा में उपमुख्य मंत्री सचन पालेट और चिकित्सा मंत्री रगु शर्मा भी मौजूद रहेंगे सभा को लेकर सभी तयारियां पूरी कर ली गई हैं और सुरक्षव व्यवस्ता को लेकर भी पूलिस प्रिशासन चौकस है आपको बतादे कॉंग्रेस प्रत्याशी के समर्थन में आज जनसभा होने वाली है श्री गंगा नगर से खबर बता रहे हैं आपको जहां डिप्टी सेम सचन पालेट और रगु शर्मा भी मुख्य मंत्री अशोग गहलोत के साथ मौजूद रहने वाले हैं कॉंग्रेस प्रत्याशी हैं उनके समर्थन में ये जनसभा को सम्बोदित करने वाले हैं और उनके साथ डिप्टी सेम सचन पालेट और चिकित्सा एवन स्वास्य मंत्री डॉक्टर रगु शर्मा भी मौजूद रहेंगे श्री गंगा नगर से खबर बता रहें आपको जहां सीएम गहलोता जनसभा को सम्बोदित करने वाले हैं और इसी खबर पर और दिग्जानकारी के लिए एवन समाधाता कमल्दी फोन लाइन पर मौजूद है हमारे साथ जी कमल्दी बताएं क्या अपडेट है आपके पास देखिए मुक्यमंतरी ने परेज कॉनफेंस में सिदा शिदा हमला बोला है केंडर की मौरी सरकार पे और तमाम जो बीजेपी के लीडर्स हैं उनके उपर है इसके लावा मुक्यमंतरी सहतिन्स पाइलेट ने संस्ताओं को कहीं ना कहीं इमांदार ने रहने की एक सवाल खड़ा किया है कि पिछले पांच साल में जिस परकार के कारवाई हुई है जिस परकार के विरोधियों पे ठापे मारे गए है जस्वाल के बताएं कि पहली जनसपा के लिए कि आपडेट है आपके पास बेखिये आभी प्रेस कॉंपश ख़तम होने के बाद में मुक्यमंतरी और मुक्यमंतरी तमाव जो कारिय करता है वहाँ उनके मुलाकात कर रहे हैं उसके लगबग आदा गंदे बाद में एक जनसभा को संबोधित किया जाएगा उसके बाद नौमिनेसिन का कारिय होगा जी कमलदी तमाम जानकारी के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद एक पर आपको फिर से बता दे शीगांगानगर से खबर जहां सियम अशोग घ्यलोद बस कुछी देर में जनसभा को संबोधित करने वाले हैं कॉंग्रस पित्याशी के समर्थन में ये जनसभा होने वाली है